Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Anand Rathi wealth की ओर से मार्च क्वार्टर की फिनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, आज इस वीडियो में कवर करेंगे। और गाइस इसके अलावा final dividend nine rupees per equity share का भी यहाँ पे अगर देखिए तो डिविडेंड को लेकर भी अपडेट आया है, जिस रिकमेंड किया गया और इसका अप्रूवल एनुअल जनरल मीटिंग में किया जाएगा, जो कि कंपनी की तरफ से अपडेट लेकर आई है। और इसके अलावा कंपनी एक बायबैक अपडेट लेकर आई है, जो कि four forty four hundred fifty rupees के प्राइस पे, मतलब forty four hundred fifty rupees per equity share के प्राइस पे one hundred sixty four point six five crore का कंपनी बायबैक करेगी, जिसका एक प्रपोजल लेकर आई है। और ये भी फिक्स नहीं किया गया, रिकॉर्ड डेट वगैरह फिक्स नहीं किया गया, बल्कि अभी ये जो है प्रपोजल लेकर आई है। और ये भी रिकॉर्ड डेट जो है एनुअल जनरल मीटिंग में ही फिक्स किया जाएगा, जबकि जब किया जाएगा गाइस। तो अब हम लोग चलते हैं यहाँ पे, लेकिन आप प्री, प्री बायबैक समराइज जो है शेयर होल्डिंग पैटर्न का यहाँ पे जो है बताया गया, पाँच अप्रैल के अकॉर्डिंग ही बताया गया। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के फिनेंशियल रिजल्ट्स पे। तो गाइस जैसा कि देख सकते हैं हम लोग कंसोलिडेटेड रिजल्ट को कवर करेंगे लैक्स में नंबर से। इनकम है 197 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 187 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 147 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter, year on year दोनों के इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 118.1 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 109.2 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 87.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये में एक्सपेंसेस इंक्रीज, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत ज़्यादा, उसके कारण प्रॉफिट में उतना ज़्यादा इंक्रीज नहीं कर पाई है, अराउंड 99 लैक्स का सिर्फ इंक्रीज हुआ है। लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 78.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 78 करोड़ का और मार्च 22 क्वार्टर में 59.5 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में उतना ज़्यादा इंक्रीज नहीं किया 99 लैक्स का, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया। बट यहाँ पे जो कंपनी का नेट प्रॉफिट है ना, ये अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा फॉल हुआ क्वार्टर ऑन क्वार्टर में। रीज़न क्या है, टैक्स 22 करोड़ का पे करना पड़ा है इस बार, जिसके कारण कंपनी का प्रॉफिट ये में गिरावट आई। 56.8 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट पिछले क्वार्टर में 58 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 42.7 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया। गाइस यहाँ देखिए एक्सपेंसेस जो इंक्रीज हुआ है ना, ये एक्सपेंसेस इंक्रीज किया है कंपनी के एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस, मतलब कंपनी को 84 करोड़ के एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस में चार्ज लगा है। जिसके बाद ईपीएस है 13.6 रुपीज़ का, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया। तो गाइस कंपनी का जो रिजल्ट आया अगर देखा जाए ना तो ओवरऑल रिजल्ट यहाँ पर अच्छी रिजल्ट पेश किया है कंपनी के कंसोलिडेटेड रिजल्ट में। अगर स्टैंड अलोन कवर करें, इनकम है 189 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 179 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 140.6 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 111.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 102.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 81.8 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था।
Quarter on quarter year on year के एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 77 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 76.4 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 58.7 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज है, लेकिन यहाँ पे टैक्सेस बहुत ज़्यादा पे करना पड़ा 21 करोड़ का, जिसके बाद प्रॉफिट में गिरावट आई, जो कि नेट प्रॉफिट है 55.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 56.9 करोड़ का और मार्च 22 क्वार्टर मार्च 23 क्वार्टर में 43 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। EPS thirteen point two eight rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का क्वार्टर एंडेड का रिजल्ट अगर देखा जाए ओवरऑल स्टैंडअलोन है या कंसोलिडेटेड, इनकम तो अच्छी ग्रोथ रहा है बट एक्सपेंसेस ज़्यादा पे करना पड़ा, टैक्सेस ज़्यादा पे करना पड़ा, जिसके कारण प्रॉफिट में या क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन, लेकिन ईयर ऑन ईयर के प्रॉफिट में इंक्रीज किया। अब बात करते हैं हम लोग फिनेंशियल ईयर एंडेड का। देखिए कंपनी का जो इनकम है 751.9 करोड़ का इनकम है, पिछले साल 23 में 558.9 करोड़ का इनकम था, बहुत अच्छी ग्रोथ हुआ है। एक्सपेंसेस हुआ 446.3 करोड़ का, 23 में 330.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 305.6 करोड़ का और 23 में 228 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था, जो कि इंक्रीज किया 23 के कंपैरिजन में। नेट प्रॉफिट 225.8 करोड़ का और 23 में 168.6 करोड़ का प्रॉफिट है, जो कि इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। EPS 54.03 रुपीज़ का पिछले साल से इंक्रीज किया। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए ना तो ओवरऑल देखिए फिनेंशियल ईयर एंडेड में कंपनी बहुत अच्छी ग्रोथ हुआ है, क्वार्टर एंडेड में थोड़ी सी प्रॉफिट में डाउन है, लेकिन इनकम में अच्छी ग्रोथ है, ईयर ऑन ईयर के प्रॉफिट में इंक्रीज किया और कंपनी जो है सो डिविडेंड भी को भी लेकर अपडेट लेकर आई है, डिविडेंड दे रही है, इसका प्रपोजल लेकर आई है, बाईबैक को लेकर प्रपोजल लेकर आई है। तो कंपनी बहुत अच्छी रिजल्ट इस बार पेश किया, बहुत अच्छी अपडेट लेकर आई है और अगर इस, इसको कंसिडर करेगा इस तो कंपनी के शेयर्स में तेजी देखने को मिल सकता है, पॉजिटिव मोमेंट देखने को मिल सकती है। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।